पद्मश्री से सम्मानित होने पर प्रोफेसर जय भगवान गोयल ने राष्ट्रपति व प्रधानमंत्री का जताया आभार। कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय के कुलपति ने कहा, विश्वविद्यालय के लिए ये गौरव का क्षण। गृह मंत्रालय द्वारा जारी सूची में फतेहाबाद का भट्टू कलां थाना देश के शीर्ष तीन थानों में शामिल। केंद्रीय गृह मंत्री द्वारा 19 नवंबर को लखनऊ में थाना प्रभारी को किया जाएगा सम्मानित। फरीदाबाद में वायु गुणवत्ता सूचकांक में हुई बढ़ोतरी को रोकने के लिए नगर निगम ने लिया फैसला। प्रदूषण फैलाने वालों के किए जाएंगे पांच हजार से एक लाख रुपए तक के चालान। और शत प्रतिशत टीकाकरण का लक्ष्य प्राप्त करने के लिए कैथल में हर घर दस्तक अभियान के तहत स्वास्थ्य विभाग द्वारा लगाए जा रहे हैं कोरोना रोधी टीके। नमस्कार, मैं सुरेंद्र कुमार। अब समाचार विस्तार से। कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय के हिंदी के पूर्व प्रोफेसर डॉक्टर जय भगवान गोयल को पद्मश्री पुरस्कार मिलने पर कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर सोमनाथ सचदेवा ने उन्हें बधाई दी है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा उन्हें यह पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया गया है। कुलपति डॉक्टर सोमनाथ सचदेवा ने कहा कि कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय व शिक्षक समाज के लिए ये गौरव का क्षण है। उन्होंने कहा कि इससे हमारे विद्यार्थियों, शिक्षकों व कर्मचारियों को सकारात्मक कार्य करने की प्रेरणा मिलेगी।
और गौरव की बात है। प्राध्यापक जो कि हिंदी विभाग के हमारे विभाग अध्यक्ष रहे और हमारे जो कला एवं संकाय विभाग है उसके डीन रहे और अभी रिटायरमेंट के बाद उनको ये पुरस्कार मिला है, तो पूरे विश्वविद्यालय में खुशी की लहर है।
पिछले सत्तर वर्षों में हरियाणा, पंजाब, चंडीगढ़, हिमाचल प्रदेश व जम्मू कश्मीर में प्रोफेसर गोयल हिंदी के अकेले विद्वान हैं जिन्हें ये पुरस्कार मिला है। उनकी तीस से अधिक पुस्तकें और लगभग दो सौ शोध पत्र व निबंध आदि प्रकाशित हो चुके हैं। पद्मश्री पुरस्कार मिलने पर डॉक्टर गोयल ने कहा कि मेरी तमाम उम्र की साहित्य साधना के बाद आज मुझे इसका प्रतिफल मिला है। इसके लिए मैं राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री व देश की जनता का विशेष आभारी हूं।
पैंसठ वर्षों में हिंदी साहित्य और सिख साहित्य पर जो विशिष्ट और मौलिक कार्य किया है, उसका देश भर के हिंदी, पंजाबी और सिख साहित्य के विद्वानों ने बहुत प्रशंसा की है और बहुत मान्यता मुझे देश भर में मिली है। लेकिन अब माननीय राष्ट्रपति जी और प्रधानमंत्री जी के सौजन्य से मुझे जो देश का ये सर्वोच्च पद्मश्री सम्मान मिला है, उससे मैं अपने को बहुत ही गौरवान्वित और आनंदित अनुभव करता हूँ।
आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में कई अहम फैसले लिए गए। केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने बताया कि 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस घोषित करने का निर्णय लिया गया है। उन्होंने बताया कि भारतीय कपास निगम को भी सत्रह हजार चार सौ आठ दशमलव आठ पाँच करोड़ रुपए के प्रतिबद्ध मूल्य समर्थन को मंजूरी दी गई है।
भारत सरकार 15 नवंबर से 22 नवंबर तक जनजातीय समुदाय के गौरवशाली इतिहास और उनकी उपलब्धियों, संस्कृति और आज़ादी की लड़ाई में उनकी योगदान की महत्ता पर एक सप्ताह पूरा 15 से 22 नवंबर तक एक सप्ताह कार्यक्रम आयोजित करने जा रही है। आइकॉनिक वीक जो होगा, ये आइकॉनिक वीक 15 से 22 नवंबर का जनजातीय गौरव दिवस जो हमने 15 नवंबर को घोषित किया है, उससे एक हफ्ते तक ये चलने वाला है। ये उनके गौरवशाली इतिहास, उपलब्धियों, संस्कृति के बारे में होगा।
केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने बताया कि 2021-22 की एमपी लैड फंड की मंजूरी के लिए प्रत्येक सांसद को दो-दो करोड़ रुपए की किश्त आवंटित की जाएगी।
2021-22 की शेष अवधि के लिए एमपी लैड की स्कीम को कार्यान्वित करने का निर्णय किया गया है। इससे प्रत्येक एमपी को, सभी सांसद जो अभी हैं, उनको दो-दो करोड़ रुपए की किश्त आवंटित की जाएगी जो 2021-22 की है।
लोक आस्था के महापर्व छठ के तीसरे दिन आज छठव्रती महिलाओं ने अस्ताचलगामी सूर्य को अर्घ्य दिया। कल खरना के साथ ही छठव्रती महिलाओं का 36 घंटों का निर्जला व्रत शुरू हो चुका है। आज के दिन छठ के प्रसाद के रूप में ठेकुआ और चावल के लड्डू बनाए गए। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने छठ पर्व के मौके पर सभी देशवासियों को शुभकामनाएं दी हैं। अपने ट्वीट संदेश में उन्होंने कहा कि ये पर्व प्रकृति, विशेषकर सूर्य व जल पर हमारी निर्भरता को स्वीकारने का भी अवसर है। उपराष्ट्रपति ने शुभकामनाएं देते हुए अपने संदेश में कहा कि हमारे पर्वों में प्रकृति की छवि दिखती है। ये नदियों की पवित्रता का पर्व है, सूर्य की दिव्यता का पर्व है, अर्घ्य में समर्पित खाद्यान्न की सात्विकता का पर्व है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुभकामना देते हुए कहा कि छठी मैया हर किसी को उत्तम स्वास्थ्य और सुख सौभाग्य प्रदान करे। प्रदेश के राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय ने छठ पर्व की शुभकामनाएं देते हुए ट्वीट संदेश में कहा कि ये पर्व न केवल भारत की सांस्कृतिक विविधता को दर्शाता है, बल्कि मानव जीवन में प्रकृति के महत्व को भी बल देता है। भगवान सूर्य सभी को अच्छा स्वास्थ्य, सुख व समृद्धि प्रदान करे। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने छठ पर्व की शुभकामनाएं देते हुए अपने ट्वीट संदेश में कहा कि सूर्य उपासना व लोक आस्था के पावन पर्व छठ की सभी श्रद्धालुओं को हार्दिक बधाई। छठी मैया आप सभी के जीवन में सुख, समृद्धि, यश एवं शांति लाए।
फतेहाबाद जिले के भट्टू कला थाने ने देश के सर्वश्रेष्ठ थानों में तीसरा स्थान हासिल किया है। गृह मंत्रालय द्वारा थानों की कार्यप्रणाली, रखरखाव, व्यवस्था, थाने में आने वाले मामलों और निपटान सहित अन्य मापदंडों को लेकर करवाए गए सर्वे में भट्टू कला थाने ने ये उपलब्धि हासिल की है। गृह मंत्री अमित शाह 19 नवंबर को लखनऊ में आयोजित होने वाले कार्यक्रम में भट्टू कला थाने के प्रभारी ओम प्रकाश को सम्मानित करेंगे। थाना प्रभारी ओम प्रकाश ने खुशी जताते हुए कहा कि सभी कर्मचारियों की मेहनत का परिणाम है जो हमारा थाना देश के तीन सर्वश्रेष्ठ थानों में शामिल हुआ है।
कमी रंग करवाया, जहाँ नाम मिटा हुआ था थाने का, गेट तैयार करवाया थाने में, वो किया। उसके दौरान कोरोना महामारी चल पड़ी, उसके लिए मैं गांव-गांव जाकर मंदिर गुरुद्वारों में अनाउंसमेंट करता रहा। कोरोना से बचने के लिए नाके लगवाए, लोगों को काफ़ी जागरूक किया। उसके लिए मुझे डीजीपी साहब ने कोरोना <clears throat> कर्मवीर उपाधि से सम्मानित करवाया। मैं इस बात के लिए मैं बहुत खुश हूँ, अपने आप को बड़ा गौरव महसूस कर रहा हूँ कि मुझे हमारे अफसरों के सहयोग से, डीजीपी साहब के, आईजी साहब के, एसपी फतेहाबाद के सहयोग से मुझे हौसला मिलता रहा कि मैं इस मुकाम तक पहुंचा हूं। तो इससे मेरे लिए बड़ी और क्या उपाधि हो सकती है कि मुझे मेरे काम करने का इनाम दिया जा रहा है।
पुलिस अधीक्षक सुरेंद्र भौरिया ने कहा कि अन्य थानों में काम करने वाले अधिकारियों और कर्मचारियों को भट्टू कला के थाने से प्रेरणा लेनी चाहिए।
गर्व का विषय है कि राष्ट्रीय स्तर पर, नेशनल लेवल पर टॉप थ्री रैंक में जो फतेहाबाद ज़िले का भट्टू कला थाना है उसका नाम जो है शामिल किया गया है। तो ये जो रैंकिंग है ये नेशनल लेवल पे की जाती है। टॉप थ्री पोजीशन पे आना एक अच्छी अचीवमेंट है। तो मैं आपके माध्यम से जो एस रहे हैं हमारे श्री ओम प्रकाश जी सब इंस्पेक्टर, उनकी मेहनत जो है काफ़ी लंबे समय से वह एस हैं और लगातार प्रयास से इस मुकाम को हासिल किया है। तो मैं बधाई देता हूँ एस एच ओ भट्टू कला को, क्योंकि एक हफ्ते दस दिन महीने का काम नहीं है। लगातार प्रयास से और अपना विश्वास पब्लिक के प्रति बढ़ाने से तो ही ये मुकाम हासिल किया जा सकता है।
दिवाली के बाद फरीदाबाद में वायु गुणवत्ता सूचकांक 400 के ऊपर चला गया है। जिले में प्रदूषण पर रोक लगाने के उद्देश्य से नगर निगम ने 160 टीमों का गठन किया है। इन टीमों का कार्य शहर के अलग-अलग हिस्सों में कूड़ा कचरा जलाने वालों का चालान करना, कूड़ा निस्तारण की व्यवस्था देखना और निर्माण कार्यों से निकलने वाले मलबे के उचित निस्तारण की व्यवस्था को देखना है। नगर निगम कमिश्नर यशपाल यादव ने बताया कि प्रदूषण फैलाने वालों पर 5000 से लेकर 1 लाख रुपए तक के चालान किए जाएंगे।
मटेरियल लोग जलाते हैं हाथ सेकने के लिए या बाकी किसी एक्टिविटी के लिए, उनको भी रोकने का प्रबंध हम कर रहे हैं। और इस काम के लिए 160 से ज़्यादा टीम्स म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने बनाई हैं, उनको ट्रेनिंग दी है, उनको ऐप प्रोवाइड करवाई है चलान के लिए, और अब वो दो दिन के बाद में इस काम के अंदर उतार दिए जाएंगे और ये लगातार आने वाले महीनों में इस कार्य को करते रहेंगे। तो ना केवल हम लोगों को जागरूक करने का काम कर रहे हैं, बल्कि वो सारी एक्टिविटीज़ करने का प्रबंध कर रहे हैं जिससे कि पॉल्यूशन लेवल कम हो, जिसके अंदर वाटर स्प्रिंकलिंग भी बड़े लेवल पे हम कर रहे हैं। अलग अलग चीज़ों का चालान का अमाउंट डिफरेंट है, लेकिन ये पाँच हज़ार से शुरू होकर एक लाख रुपए तक का चालान किया जा सकता है अलग अलग एक्टिविटीज़ के अंदर। तो डिपेंड करता है कि आपकी वायलेशन क्या है और किस किस तरह की है।
चिकित्सकों ने बताया कि कूड़ा जलाने से हानिकारक गैस निकलती है, जो फेफड़ों के लिए नुकसानदायक है। इससे सांस लेने में तकलीफ और कैंसर तक हो सकता है। ऐसे में प्रशासन द्वारा लिया गया ये फैसला अत्यंत सराहनीय है।
इससे सांस की बहुत सारी बीमारियाँ होती हैं, फेफड़े की। जो फाइन पार्टिकल्स होते हैं उसकी वजह से भी होती हैं, जो पॉल्यूटेंट्स होते हैं उसके अंदर टॉक्सिक भी होते हैं और कूड़ा जलाने से टॉक्सिक गैसेस बहुत ज़्यादा डेवलप होती हैं। वो टॉक्सिक गैसेस जो हैं वो आपको बहुत तरीके से बीमार कर सकती हैं। आपकी सांस लेने में तकलीफ़ से आपको पता चलेगा कि आपको तकलीफ़ हो रही है।
स्थानीय लोगों ने प्रशासन द्वारा लिए गए इस फैसले का स्वागत किया है और कहा है कि प्रदूषण की वजह से विशेष तौर पर बच्चों और बुजुर्गों को काफी तकलीफ सहनी पड़ती है।
बहुत ज़्यादा है, इससे बच्चे और बुज़ुर्गों को बहुत ज़्यादा परेशानियाँ होती हैं, सांस लेने में तकलीफ होती है और बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन है।
बहुत ज़्यादा प्रदूषण होता है, जो कूड़ा इकट्ठा होता है वो जो जो जलाते हैं उससे बहुत प्रदूषण होता है। बुज़ुर्गों और बच्चों पे बड़ा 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 बुरा असर पड़ता है।
हर घर दस्तक टीकाकरण अभियान के तहत प्रत्येक पात्र व्यक्ति को कोरोना वैक्सीन लगाने के लिए स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारी कॉलोनियों, मोहल्लों और गलियों में घर घर जाकर वैक्सीन लगा रहे हैं। केंद्र और प्रदेश सरकार का प्रयास है कि कोई भी पात्र व्यक्ति कोरोना रोधी वैक्सीन लगे बिना ना रहे। कैथल जिले में स्वास्थ्य विभाग द्वारा कई टीमें गठित की गई हैं ताकि जिले के सभी गांवों और शहरों के बाहर दूर दराज की कॉलोनियों में रह रहे सभी लोगों को वैक्सीन लगाई जा सके। स्वास्थ्य विभाग की टीम वैक्सीन लगवाने के लिए लोगों को जागरूक कर रही है। स्वास्थ्य टीम के प्रभारी डॉक्टर विपुल सिंघानिया ने कहा कि जो लोग पहले किसी कारणवश टीकाकरण करवाने से वंचित रह गए थे, उनका टीकाकरण किया जा रहा है। इससे शत प्रतिशत लोगों को वैक्सीन लगाई जा सकेगी। जिले में अब तक आठ लाख से अधिक वैक्सीन लगाई जा चुकी है।
ये सरकार का बहुत ही सराहनीय कदम है जो सरकार ये लोगों को जागरूक कर रही है ताकि हमें भी स्वास्थ्य विभाग की तरफ से टीम में बहुत सी टीमें लगी हुई हैं। लोगों के घर घर में, मोहल्लों में, हर गली में जाकर हम घर घर जाकर लोगों से पूछ रहे हैं जो भी टीका लगवाने से वंचित रह गया है पहले किसी भी वजह से, जैसे दूर के इलाके हैं, लोग नहीं अस्पतालों में पहुंच पा रहे हैं या किसी काम की वजह से नहीं पहुंच पा रहे हैं, वो लोग अपने घरों में ही अब आसानी से इंजेक्शन लगवा सकते हैं। कोरोना का ये इंजेक्शन लगवाना बहुत ज़रूरी है।
कोरोना रोधी वैक्सीन लगवाने वाले लोगों ने सरकार के इस अभियान की सराहना की है।
पहली डोज छः लाख सत्रह हज़ार चार सौ नौ को दी जा चुकी है। हर घर दस्तक वो प्रोग्राम है जिसमें जो सेकंड डोज में लाभार्थी हैं, जो बचे हुए हैं, उनको घर घर जा कर के हमारी हेल्थ टीम डोज कोविड की दे रही है।
अच्छा लग रहा है जी, इससे मतलब सबका फायदा है। अगर टीका लगवाओगे ताकि मतलब बीमारी से बच सके और बहुत बढ़िया सरकार ये बहुत बढ़िया काम कर रही है जी।
आज सेकंड डोज है, मुझे बहुत अच्छा फील हो रहा है और बहुत अच्छी बात है जो सरकार गली गली जाकर इंजेक्शन लगवा रही है, सबको लगवाना चाहिए। I am feeling better.
Hisar में अक्टूबर 2022 तक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा शुरू कर दिया जाएगा, जिसके तहत हवाई जहाज़ों का आवागमन शुरू होगा। ये जानकारी हिसार में बनाए जाने वाले अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के संचालन के संबंध में मुख्यमंत्री मनोहर लाल की अध्यक्षता में चंडीगढ़ में आयोजित बैठक में दी गई। बैठक में बताया गया कि हवाई अड्डे का रनवे मई 2022 तक तैयार कर दिया जाएगा और इसी कड़ी में सितंबर 2022 तक एयरपोर्ट में लाइटिंग का कार्य भी पूरा कर दिया जाएगा। हिसार के विकास के तहत एक कमेटी का गठन किया गया है ताकि हिसार को एक सुव्यवस्थित शहर बनाया जा सके। इसी प्रकार हिसार एयरपोर्ट पर आने व जाने के लिए मिर्जापुर व ढंढूर पर क्लोवर कनेक्टिविटी का एक प्रस्ताव तैयार किया जाएगा और इस प्रस्ताव को केंद्र सरकार को भेजा जाएगा ताकि सुगम आवागमन सुनिश्चित हो सके। हिसार हवाई अड्डे पर रेलगाड़ी या मेट्रो रेल की सुविधा देने पर संभावनाएं भी तलाशी जा रही हैं ताकि कार्गो की सुविधा भी आसान हो सके। अंत में इस बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। पद्मश्री से सम्मानित होने पर प्रोफेसर जय भगवान गोयल ने राष्ट्रपति व प्रधानमंत्री का जताया आभार। कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय के कुलपति ने कहा, विश्वविद्यालय के लिए ये गौरव का क्षण। गृह मंत्रालय द्वारा जारी सूची में फतेहाबाद का भट्टू कला थाना देश के शीर्ष तीन थानों में शामिल। केंद्रीय गृह मंत्री द्वारा 19 नवंबर को लखनऊ में थाना प्रभारी को किया जाएगा सम्मानित। फरीदाबाद में वायु गुणवत्ता सूचकांक में हुई बढ़ोतरी को रोकने के लिए नगर निगम ने लिया फैसला। प्रदूषण फैलाने वालों के लिए किए जाएंगे 5000 से 1 लाख रुपए के चालान। और शत प्रतिशत टीकाकरण का लक्ष्य प्राप्त करने के लिए कैथल में हर घर दस्तक अभियान के तहत स्वास्थ्य विभाग द्वारा लगाए जा रहे हैं कोरोना रोधी टीके। सभी दर्शकों से अपील है कि आप जब भी घर से बाहर निकलें तब मास्क जरूर पहनें, दो गज की दूरी बनाए रखें और एक नियमित अंतराल पर अपने हाथ धोते रहें। और अगर आप पात्र हैं तो टीकाकरण अवश्य करवाएं, तभी आप कोरोना महामारी से बच सकते हैं। आज के बुलेटिन में बस इतना ही। नमस्कार।